Python सीरीज़ के इस ट्यूटोरियल में हम देखते हैं कि हम स्ट्रिंग्स को कंपेयर कैसे कर सकते हैं। इसके लिए दो स्ट्रिंग डिफाइन कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल स्ट्रिंग वन और इसमें मैं पास कर देता हूँ एप्पल और इसी तरह स्ट्रिंग टू डिफाइन कर लेते हैं, जिसमें मैं लिख देता हूँ ऑरेंज। इस सेल को हम रन कर लेते हैं। ये हमारे पास दो स्ट्रिंग आ गए। अब हम इसको कंपेयर करते हैं आपस में। स्ट्रिंग को कंपेयर करने के लिए हम कंपैरिजन ऑपरेटर्स यूज़ करेंगे। For example string one equal to string two, ये हम रन करते हैं सेल को। ये आप देख सकते हैं कि इसने फॉल्स बताया। इसका मतलब है कि ये दोनों स्ट्रिंग इक्वल नहीं है। अब दूसरा कंपैरिजन ऑपरेटर हम यूज़ करते हैं। For example string one not equal to string two और इसको रन करते हैं। ये आप देख सकते हैं कि ये ट्रू है, ये दोनों इक्वल नहीं है। इसी तरह हम greater than, less than, greater than equal to, less than equal to, ये डिफरेंट ऑपरेटर्स भी यूज़ कर सकते हैं। For example string one greater than string two, ये डिक्शनरी के ऑर्डर के हिसाब से ये चेक करेगा कि स्ट्रिंग ग्रेटर है या लेस है। अगर हम इसी को चेक करें string one less than string two और इसको आप रन करेंगे तो आप देख सकते हैं कि स्ट्रिंग वन जो है वो लेस देन है स्ट्रिंग टू से, क्योंकि एप्पल जो है वो डिक्शनरी में पहले आ जाता है। इसी तरह आप ग्रेटर देन इक्वल टू और लेस देन इक्वल टू का साइन भी यूज़ कर सकते हैं स्ट्रिंग्स को कंपेयर करने के लिए। मज़ीद वीडियोज़ के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारी Python की प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching.